नमस्कार दोस्तों, Bijali ki Dukan YouTube चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं eastman कंपनी का eco smart solar home PCU. इसको हम Solar Inverter भी बोल सकते हैं। तो दोस्तों, आपने मार्केट के अंदर अनेक प्रकार के Solar Inverter या फिर सिंपल inverter देखे होंगे या फिर आप यूज भी करे होंगे। गारंटी से आपको कह सकता हूं कि दोस्तों eastman कंपनी जैसा आपने कोई भी Solar Inverter नहीं देखा होगा। यानी कि दोस्तों इसके अंदर आपको इतने ज्यादा Features मिलने वाले हैं, शायद मैं और किसी भी कंपनी के Solar Inverter के अंदर आपको नहीं मिलने वाले हैं। इस वीडियो में हम आपको यह जो Solar Inverter है इसको अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाले हैं। उसके बाद में इसका लुक किस तरह का है, उसके बाद में इसके कौन कौन से Features हैं, उसके बाद में हम इसके कनेक्शन करके इसके जितने भी Features हैं सभी आपको Features भी बताने वाले हैं। यानी कि दोस्तों इस वीडियो में इस inverter के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। चलो दोस्तों अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं बॉक्स के ऊपर eastman कंपनी का नाम लिखा है सोलर होम पीसीयू। ग्रिड चार्जिंग को इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। Inbuilt PWM solar charger controller, stable for both village and city home. यह जो Solar Inverter है यह चौदह सौ पिचहत्तर वी ए का है और 24 वोल्ट के अंदर है। 24 वोल्ट का मतलब है कि डबल बैटरी का यह inverter है। उससे नीचे लिखा है solar inverter PWM PCU eco smart. अब ऊपर की साइड आप देखेंगे तो कंपनी की टेप लगी होती है। सबसे पहले इसकी जो टेप है उसको हम हटा देते हैं और टेप हटाने के बाद में अंदर की तरफ इसकी पैकिंग वगैरह हम देख लेते हैं किस तरह से पैकिंग है। इस गत्ते को हटाकर हम इसे ओपन करते हैं। तो ओपन करने के बाद में आप देखेंगे पॉलिथीन के अंदर, थर्माकोल के अंदर इसे अच्छे से पैक किया ताकि ये टूट फूट थोड़ी सी भी ना हो। अभी हम इसे बॉक्स से बाहर निकाल लेते हैं, लुक वाइज आपको दिखा देते हैं। अब हमने इस inverter को बॉक्स से बाहर निकाल लिया। सबसे पहले आप इसका लुक देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया प्यारा लुक इसका दिया हुआ है। इसके साथ में कौन-कौन से आइटम आते हैं वह भी मैं आपको दिखा देता हूँ। एक ये इसका वारंटी कार्ड होता है और इसको मैनुअल बुक भी बोलते हैं। इसके अंदर कंप्लीट जानकारी होती है किस तरह से आप इसे यूज करेंगे, किस तरह से आप इसे इंस्टॉल करेंगे। और दोस्तों कंपनी का टोल फ्री नंबर वगैरह भी इसके ऊपर सब कुछ लिखा होता है। और इसके साथ में एक वायर और आती है, यानी कि 12-12 वोल्ट की आपके पास दो बैटरी हो तो दो बैटरी को जोड़ने के लिए इस वायर की ज़रूरत होती है, तो इसके साथ में यह वायर आती है। इस inverter का आप साइड से लुक देखेंगे तो इस तरह का लुक आपको देखने को मिलेगा। दूसरी साइड से आप देखेंगे तो इस तरह का लुक आपको दिखाई देगा। अब हम चलते हैं इसके पीछे की साइड। पीछे की साइड से इस तरह का लुक इसको आपको देखने को मिलेगा। लेफ्ट साइड में सोलर नाम लिखा हुआ है। इस जगह पर हम 1200 वाट तक के और दोस्तों 24 वोल्ट के अंदर सोलर पैनल लगाते हैं। एक साइड प्लस की वायर लगती है, एक साइड माइनस की। इससे नीचे की साइड आप देखेंगे यहाँ पर कंपनी का स्टिकर लगा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है मॉडल लिखा हुआ है, उसके बाद में डीसी वोल्टेज लिखी हुई है, आउटपुट वोल्टेज लिखी हुई है और नॉमिनल इनपुट लिखी हुई है। उससे आगे एसपीवी रेंज यानी कि जो हम सोलर पैनल लगाएंगे उसकी जो वोल्ट की जो रेंज है वह 31 से 45 वोल्ट की होनी चाहिए। उससे नीचे जो inverter है उसका सीरियल नंबर लिखा हुआ है।
इससे आगे आप ऊपर की साइड देखेंगे तो एसी रीसेट का स्विच यहाँ पर दिया हुआ है। उससे ऊपर एसपीवी रिव्यू का यहाँ पर एक इंडिकेटर, यानी कि सोलर पैनल के जो कनेक्शन अब गलत हो जाते हैं तो ये जो इंडिकेटर है ब्लिंक करना शुरू हो जाएगा, जिससे हमें पता चल जाता है कि सोलर पैनल के जो कनेक्शन है वह हमने गलत कर दिए हैं। एक देखेंगे आप थ्री पिन टॉप लगा हुआ है जो कि पावर का है, और यह जो थ्री पिन टॉप होता है यह एसी इनपुट की जो वायर होती है उसके आगे की तरफ लगा होता है। बैटरी के अंदर कनेक्शन करने के लिए दो वायर बाहर निकली हुई है, एक प्लस की एक माइनस की, देख सकते हैं सामने है। इससे ऊपर एक पावर की सॉकेट लगी हुई है जिससे हमें बिजली मिलती है, यानी कि आउटपुट वाली सॉकेट है। उससे आगे एक फ़ैन लगा हुआ है जो अंदर की जो गर्मी वगैरह होती है उसको बाहर निकालने के लिए फ़ैन ऑन रहता है। उससे नीचे आप देखेंगे यहाँ पर फ्यूज बॉक्स दिया हुआ है, इसके अंदर फ्यूज लगे हुए हैं। कोई दिक्कत आ जाती है, वर्किंग नहीं करता तो सबसे पहले आपको फ्यूज चेक करने हैं। बैटरी की वायर और जो मेन की वायर आप देख सकते हैं लगभग एक मीटर की वायर इसके साथ में बाहर निकली होती है। inverter के ऊपर की साइड देखेंगे यहाँ पर एक स्पेशल स्टिकर लगा हुआ है। जब इंडिकेटर ऑन होते हैं तो उसकी डिटेल दी कि कौन सा इंडिकेटर ऑन होगा तो क्या इसके अंदर फंक्शन ऑन हो जाएंगे, कौन सा ऑफ होगा। उसके अलावा जो स्विच दिए हुए हैं उसके बारे में समझाया कि कौन सा स्विच हम दबाएंगे तो कौन सा फंक्शन हम ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं। यह जो कंपनी है अनेक प्रकार के inverter बनाती है। तो हमारे पास जो inverter है वह है डबल ई एस चौदह सौ पिचहत्तर चौबीस वोल्ट के अंदर है। इस inverter के अंदर हम 60 या फिर जो बहत्तर सेल के जो सोलर पैनल आते हैं वह यूज़ करते हैं। उनकी जो वी एफ सी रेंज होती है वह इकतीस से पैंतालीस वोल्ट की होनी चाहिए। इस inverter के अंदर हम 24 वोल्ट के अंदर और 1200 वाट तक के सोलर पैनल यूज कर सकते हैं। इस सोलर पीसीयू के साथ में हमने बैटरी के कनेक्शन, बिजली के कनेक्शन और सोलर पैनल के कनेक्शन कर दिए हैं। अब हम आपको इस वीडियो में इसके जो सभी Features हैं वह सभी Features बताने वाले हैं। तो दोस्तों सामने आपको जो पैनल दिखाई दे रहा है इसके अंदर इंडिकेटर लगे हुए हैं और साथ में स्विच वगैरह लगे हुए हैं। सबसे पहले हम लेते हैं बीच वाला स्विच, यही इसका मेन स्विच होता है दोस्तों। इस स्विच को हम दबाएंगे एक सेकंड तक तो यह जो inverter है यह ऑन हो जाएगा। जब हम इसे दोबारा दबाएंगे तो यह जो inverter यह ऑफ हो जाएगा। सबसे एक नंबर के ऊपर है आईटी मोड वाला स्विच। इस स्विच को आप तीन बार दबाएंगे। तीन बार दबाते ही एक छोटी सी आपको बीप सुनाई देगी। अब आईटी मोड वह इनेबल है यानी कि ऑन है और इसके अंदर इंडिकेटर भी ऑन हो चुका है। आईटी मोड का मतलब है जो भी बिजली के उपकरण इस inverter के ऊपर चल रहे हैं, जैसे ही लाइट जाएगी तो उसके बाद में एक सेकंड के लिए भी रिस्टार्ट नहीं होंगे। जिस तरह से चल रहे हैं एज इट इज ऐसे ही चलते रहेंगे। दोबारा तीन बार इस स्विच को दबाकर आप इसे डिसेबल भी कर सकते हैं। इससे अगला स्विच है S M four tubular battery selection का। यदि आपने एस एम बैटरी लगाई है तो इस स्विच को आप तीन बार दबाएंगे। अब इसका जो इंडिकेटर वह ऑन हो चुका है, तो इस सिचुएशन के ऊपर एस एम बैटरी को यह अच्छे से चार्जिंग करेगा और बढ़िया बैकअप देगा। यदि जो आप बैटरी यूज कर रहे हैं वह ट्यूबलर है तो आप इस स्विच को तीन बार फिर दबाएंगे तो इंडिकेटर ऑफ हो जाएगा। उस सिचुएशन के ऊपर यह ट्यूबलर बैटरी को अच्छे से चार्ज करेगा और बहुत ही बढ़िया बैकअप देगा।
इससे अगला तीन नंबर के ऊपर स्विच है बूस्ट चार्जिंग वाला। कई जगह पे हमने देखा है कि जो बिजली होती है वह कम आती है और बैटरी होती है वह प्रॉपर तरीके से चार्ज नहीं हो पाती है। अभी जो बूस्ट चार्जिंग है वह डिसेबल है और डिसेबल स्विच के ऊपर जो बैटरी होती है बारह एम्पेयर के ऊपर चार्ज होती है। तीन नंबर स्विच को हम कंटिन्यू तीन बार दबाएंगे तो उसके बाद में बूस्ट चार्जिंग है वह इनेबल हो चुका है। अब जो बैटरी है वह बारह एम्पेयर से बढ़कर पंद्रह एम्पेयर के ऊपर चार्जिंग हो रही है। इसे अगला चार नंबर के ऊपर स्विच है ग्रिड चार्जिंग वाला। अभी जो ग्रिड चार्जिंग है वह इनेबल है, यानी कि जो बैटरी चार्ज हो रही है वह बिजली से चार्ज हो रही है। यदि आप चाहते हैं कि जो चार्जिंग हो रही है वह सोलर पैनल से होनी चाहिए तो इस स्विच को आप तीन बार दबाएंगे, इंडिकेटर ऑन हो जाएगा। जो ग्रिड से चार्जिंग हो रही है वह होनी बंद हो जाएगी, ओनली सोलर पैनल से ही जो चार्जिंग है वह होएगी। अब हम बात करते हैं इसके कुछ एक स्पेशल Features के बारे में। हम खुद इसके अंदर सेट कर सकते हैं जो हम बिजली यूज करेंगे वह हमें पहले कहाँ से मिलनी चाहिए, उसके बाद में कहाँ से, उसके बाद में कहाँ से। तो अब मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। एक नंबर का जो स्विच है उसको हम लगातार 10 सेकंड तक दबाए रखेंगे तो हमारा जो पीसीयू मोड है वह ऑन हो जाएगा। S M T, H Y B और पीसीयू के बीच में एक छोटा सा इंडिकेटर है, वह जो इंडिकेटर है फास्ट फास्ट ब्लिंकिंग करना शुरू कर देगा। उस समय जो पीसीयू मोड है वह ऑन हो जाएगा। पीसीयू मोड के ऊपर हम जब बिजली को यूज कर रहे हैं, यानी कि जो हमें आउटपुट मिल रही है, सबसे पहले हमें सोलर पैनल से बिजली मिलेगी। जब सोलर पैनल से बिजली हमें मिलनी बंद हो जाएगी उसके बाद में हमें बैटरी से मिलेगी। जब बैटरी भी लो हो जाएगी उसके बाद में हमें ग्रिड से बिजली मिलनी शुरू हो जाएगी। उसे अगला जो स्विच है दो नंबर के ऊपर, उसको हम लगातार 10 सेकंड तक दबा रखेंगे तो उसके बाद में जो हमारा स्मार्ट मोड है वह ऑन हो जाएगा। S M T, H Y B और जो पी सी यू के बीच में जो इंडिकेटर है वह कंटिन्यू ऑन रहेगा। अब आप सामने देख भी सकते हैं इंडिकेटर ऑन हो चुका है। जब स्मार्ट मोड ऑन होगा उस समय जो हम बिजली के उपकरण यूज कर रहे हैं तो सबसे पहले वह सोलर पैनल के ऊपर चलेंगे। सोलर पैनल से लाइट आनी बंद हो जाएगी तो उसके बाद में ग्रिड से चलेंगे और ग्रिड से भी लाइट आनी बंद हो जाएगी तो उसके बाद में बैटरी से सभी उपकरण चलेंगे। इसके बाद में हम तीन नंबर के ऊपर जो स्विच है उसको 10 सेकंड तक लगातार दबाए रखेंगे तो जो हाइब्रिड मोड है वह ऑन हो जाएगा। S M T, H Y B और पी सी यू के बीच में जो इंडिकेटर है वह जो ब्लिंक करेगा वह स्लो स्लो ब्लिंक करेगा, तो उस समय जो हाइब्रिड मोड है वह ऑन हो जाएगा। जब हाइब्रिड मोड ऑन होगा तो सबसे पहले जो हम उपकरण चला रहे हैं वह ग्रिड के ऊपर चलेंगे। ग्रिड से लाइट आनी बंद हो जाएगी तो उसके बाद में सोलर के ऊपर चलेंगे और जब सोलर से भी लाइट आनी बंद हो जाएगी तो वह बैटरी के ऊपर चलेंगे। इसके अंदर हम बात करते हैं जो बैटरी चार्जिंग होगी वह सबसे पहले सोलर से होगी, उसके बाद में ग्रिड से चार्जिंग होगी।
इसके अलावा कुछ इंडिकेटर और दिए हुए हैं, जैसे कि ओवरलोड का इंडिकेटर है, बैटरी का स्टेटस का है, कोई फॉल्ट आ जाता है उसका है, एस पी वी चार्जिंग का है, एस पी वी फॉल्ट का है। इस तरह से इंडिकेटर आपको देखने को मिलेंगे। नीचे की साइड से आप इसका लुक देखेंगे तो इस तरह का लुक आपको देखने को मिलेगा। इसके बॉक्स के ऊपर भी कुछ एक जानकारी दी हुई है, जैसे कि पार्ट नंबर दिया हुआ है डबल ई एस चौदह पचहत्तर चौबीस वी. उससे नीचे पार्ट नेम ऑफ आइटम है solar inverter P W M P C U eco smart है। इसके नेट वेट की बात करते हैं तो 14 किलोग्राम के आसपास है। ग्रॉस वेट की बात करते हैं तो 15 किलोग्राम के आसपास है। साइज की बात करते हैं तो 30.4 सेंटीमीटर गुना 26.4 सेंटीमीटर गुना 16.5 सेंटीमीटर का है। एमआरपी की बात करते हैं तो आठ हज़ार दो सौ तिरसठ रुपये दिया हुआ है, परंतु आपको यह मार्केट में इससे कम रेट में मिल जाएगा। कंपनी का टोल फ्री नंबर है अठारह सौ चार सौ उन्नीस छियासी दस। कोई भी आइटम आप परचेज करते हैं, वारंटी पीरियड के अंदर कोई दिक्कत आ जाती है तो आप टोल फ्री सर्विस अपने घर पर ही ले सकते हैं।
हमने आपको Eastman कंपनी का जो Solar Inverter था इसको अनबॉक्सिंग करके दिखा दिया है। दोस्तों बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है और दोस्तों इसके अंदर इतने ज्यादा Features हैं और किसी भी कंपनी में शायद में आपने आज तक सुने भी नहीं होंगे। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी है आपको कमेंट करके हमें जरूर बताना है और आपको कुछ भी पूछना हो तो भी आप जरूर कमेंट करना। तो दोस्तों आप कोई भी नया डबल बैटरी का Solar Inverter परचेज करने के लिए सोच रहे हैं तो आप Eastman कंपनी का परचेज कर सकते हैं। दोस्तों हर एक एरिया के अंदर इस कंपनी के आपको डिस्ट्रीब्यूटर मिल जाएंगे। आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करें, share करें, साथ में आप यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर जरूर कर लें।